तो मेरे भाई हम लोग जब भी इस्टाग्राम यूज करते हैं तो वहां पर हमें देखने को मिलता है suggestion for you को option उपर हमें इसे highlight होता है जिसमें काफी सारे लोगों की idea हमें सो होती है जैसे हमारे related हो और या फिर हमारे गाहों के पास के पड़ोस के उनकी जो idea हमें suggestion for you के option में द देखते हैं हम लोग कहीं जा रहे होते हैं और हमें कहीं कोई market में मिला होता हमसे बात करता है दो मिनट चार मिया पिर हमारे अगलबल से रहा होता है उसका idea भी हमें session for you को मिल जाता है तो हम confusion में वहां पर देखा था बट इसका जो idea हमें क्यों देखने को मिला session for you के option में त तो उसका भी जो है कि permission मिला है location का अब उस condition में क्या होता है कि आपका और उस बंदे का जो location सेम जग अप मिलता है तो उसमें Instagram को लगता है कि यह जो दुनों बंदे हैं सायद एक दूसरी को जानते हैं बट Instagram पर यह एक दूसरी की ID सर्च नहीं कर पा रहे हैं तो Instagram को तुरं नहीं समझें मैं clear करता हूं मतलब इस्टाग्राम एक चैटिंग प्लेटफोर्म है आपको पता है इसमें आप तो रील्स होगर भी आप बना सकते हो तो रील्स के लिए भी सरेशन आता है उसमें यह होता है कि अगर आप कहीं जहां रहे हो आपकी कोई रिलेटिव है आप त तो आपके जो लोकेशन है आपके रिलेटिव के और आपके अगर आप सेम लोकेशन में कोभी भी जाओगे तो दोनों की लोकेशन चोई कि इस्टाग्राम ट्रैक करती एक तरह से तो दोनों का जब लोकेशन सेम होगा तो इस्टाग्राम को लगता है कि यह दोनों सेम प्ल इस पर हैं तो यह एक दूसरी को जानते हैं और उसका आइडिया आपके तुर्ण सरेशन फॉर यू के उप्शन में आ जाता है आप कई भी ट्रेवल करो आप लोग देख लो आप किसी से मिलो आप लोग अगर आप लोग ध्यान ने दियो तो आप लोग ध्यान देना आप लो और चाटे मेरा करते रहें तो वीडियो अच्छे लगी हो अगर यह इन्फॉर्मिस आपको सॉन्ज में आई है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो चांग को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब भी कर देना मिलता है नेक्स्ट वीडियो में